Hello students, welcome back. आज की वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं पांच इंपॉर्टेंट English word meaning को, जो कि आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला वर्ड है Raspy. Raspy का मतलब होता है कर्कश। तो चलिए इसे हम लोग एग्जाम्पल के साथ समझते हैं। जैसे बोल सकते हैं, मेरी आवाज़ कर्कश है क्योंकि मुझे जुकाम है। तो इसे English में बोलेंगे, my voice is raspy because I have a cold. My voice is raspy because I have a cold. Next word हमारा है Dicey. Dicey का मतलब होता है खतरनाक। तो चलिए इसे भी एग्जाम्पल के साथ हम लोग समझते हैं। गाड़ी तेज़ चलाना खतरनाक है। तो इसे English में बोलेंगे, driving fast is dicey. Driving fast is dicey. Next word हमारा है scrumptious. Scrumptious का मतलब होता है स्वादिष्ट। इसे हम लोग एग्जाम्पल के साथ ऐसे समझते हैं। उसने केक स्वादिष्ट बनाया है। तो इसे English में बोलेंगे, she has made a scrumptious cake. She has made a scrumptious cake. Next word है हमारा ramshackle. Ramshackle इसका मतलब होता है जर्जर। तो इसे भी हम लोग एग्जाम्पल के साथ समझते हैं। बहुत से लोग जर्जर घरों में रह रहे हैं। इसे हम लोग English में कैसे बोलेंगे? Many people are living in ramshackle houses. Many people are living in ramshackle houses. Last word हमारा है proclivity. Proclivity इसका मतलब होता है झुकाव। तो इसे भी हम लोग एग्जाम्पल के साथ समझते हैं। जैसे बच्चे ने खेल के प्रति कोई झुकाव नहीं दिखाया। तो इसे English में बोलेंगे, the child showed no proclivity towards sport. The child showed no proclivity towards sport. तो आप लोगों को वीडियो कैसा लगा? वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें।